हेलो फ्रेंड्स वाल्गम तो माई यूट्यूब चैनल टेक्रेडिट तो दोस्तों ट्रेंस टेक का एपिसोड नमर ये टू है यहां पर आज हमाई यार सिटी से अप्लिकेशन के बारे में जानेंगे जीप यह ओप्सन हमारा आएगा जितना भी ओप्सन है ट्रेंड कैसे सब्सक्राइब को लोग इन कर लोगिं तो Kash GRÜNEN करेंगे हैं यहां पे यूजर दालने के बाद सीचैनल फ्रेंड कोई नंबर नाल का सब्सक्राइब नियुक्त डिटेल में हम जानेंगे कैसे आपको ट्रेंड का टिकट बुक करना है सबसे पहले ऑप्संग मिल जाथ है दोस्तों जो भी हमें ticket cancel कराना रहता है वो है और refund history मिल जाता है चार्ट मिल जाता है IRCTC AI मुदरा दोस्तों इसका application है wallet है IRCTC का book email है flight है IRCTC tourism है इसके लावा magazine है और last में हमें मिल जाता है ask दिसाब वो एक help करने के लिए है कि आपको IRCTC में कैसे कैसे आपको use करने है PNR inquiry से दोस्तों शुरू करते हैं यहां पर आपको क्या करना है कि अपना 10 अंग का जो भी PNR मिले है उसको यहां पर डालके आपको search कर लेना है यहां से आपको जितना भी sitting का planning होगा वो आपको दिख जाएगा तो यहां पर मेरे पास अभी PNR नहीं है इसलिए invalid लिख रहा है चले next option देख लेते हैं दोस्तों यहां पर my bookings में my bookings में जितने भी आपको booking होंगे सबसे पहले वो दिखाएगा बगल में आपको upcoming journey का दिखाएगा और उसके बगल में आपको past journey जो बीच चुका है वो दिखाएगा आगे चलते हैं दोस्तों यहां पर my bookings आप समझ गए होंगे यहां पर आपको booking related things हैं वो दिख जाएगे इसके अलावा दोस्तों फेल्ड ट्रांजेक्शन में जो आमारा ट्रांजेक्शन किया हुआ होगा लेकिन फेल्ड हो चुका होगा टिकट नहीं कटा होगा पैसा कट गया होगा तो वह यहां पर आपको दिख चाएगा नेक्स्ट ओप्षन दोस्तों यहां पर file TDR वह होता है जहां पर आप अपना cancel कर सकते हैं टिकट ओनलाइन जो बुक करवाओंगे वह यहां पर आप file TDR करके cancel करा सकते हो दोस्तों यहां पर refund history में देख सकते हो जो आपने मिल जाता है charts तो charts हमें redirect कर देता है और website के लेकर चला जाता है इसके लावा जो हमारा next option मिलता है जो हमें bugle से मिल जाता है दोस्तों वह हम देखेंगे यहाँ पर वही सब सामने वाला जो मिलता है वही option मिलता है logout के साथ इसके लावा कुछ यहाँ पर मैं आपको ask दिशा बता देता हूँ दोस्तों ask दिशा से आप बस IRCTC application से जुड़े कुछ पूछ सकते हैं जैसे की cancel कैसे कर सकते हैं आप ticket या फिर refund status ये सब के बारे में आप जनकरी ले सकते हैं इसके लावा next यहाँ पर हमारा my account है my account से आप profile update कर सकते हैं प्रोफाइल चेक कर सकते हैं पासवर्ट चेंज कर सकते हैं और यहां पे मैं आपको आधार के वाई से उसी में आता है, यह दिखा देता हूँ तो यहां पे आपको आधार वाला नाम और अधार नमबर डाल के यहां पे चेक करके और send otp करके आपको verify कर देने से आपका यहां पे IRCT से आधार लिंक हो जाएगा, तो इस तरह से आप भी याधार लिंक कर सकते हैं दोस्तों इसके लावा हमारे पास more वाला एक option मिल जाता है more वाले option में हमारे पास बिकल्प का एक system मिल जाता है बिकल्प उसके लिए है जो आपने खिरकी से टिकट कटाया है और gallery वीडियो में हमें मिल जाता है अपने railway के बारे में फोटो और वीडियो जाते हैं इसके लावा दोस्तों चलिए अब हम कुछ काम की बात करते हैं यहाँ पर प्लान में देख लेते हैं कि कैसे हमें टिकट को करने हैं दोस्तों सबसे उपर हमारे पास option मिल जाता है फ्रॉम का फ्रॉम के बगल में टू का तो यहाँ पर जैसे मैं आप भी दिखाता हूं step by step आपको कैसे कैसे करना है तो सबसे पहले यहाँ पर फ्रॉम में हमारे अपने डाल देना है नीचे आपको यहाँ पर डेट दिख जाएगा टू डे का दिखाएगा और नेक्स डे का और उसके बाद आप जर्णी डेट अगर यह इन दोनों के अलावा कोई है तो वह आपको जर्णी डेट में मिल जाएगा इतना करने के बाद दोस्तो मैं आपको और बता देता हूँ नीचे यहाँ पर जैसे कि अगर आपको 25 तरीक के जर्णी करना है तो यहाँ पर उसके अलावा आपको दिखाएगा 26 का और 27 का यह option हमें flexible with date वाले option से मिल जाता है दोस्तो 27 इसका भी आपको ट्रेन दिख जाएगा तो अगर आपको फ्लेक्सिबल विट ट्रेन में आपको अगर एक दो दिन आगे वी जाके करना है तो वो कर सकते है में आपको आगे बताता हूं दोस्तों वो क्या है और एक लास्ट option मिल जाता है connecting journey with booking तो आपने जो टिकट कराया होगा मैं आपको उसको आगे समझा देता हूं सबसे पहले दोस्तों यहां पर हम फ्रॉम में आपना जहां से हमें जाना है वो सेलेक्ट कर लेते हैं जैसे मैं हम डालेंगे तो यह चेंज हो जाएगा फ्रॉम का टू और टू का फ्रॉम में यहां पर दोस्तों मैं जैसे जॉर्णे डेट 31 जुलाई का सेलेक्ट कर लेता हूं और फ्लेक्सिबल विट डेट में दिखा देता हूं यहां पर दोस्तों सपेसल कंसेशन में वही होता है कि तो चलिए यहां पर हम फ्लेक्सिबल विट डेट और कंफर्म यहां पर मैं बता देता हूं कि एक जो मारा ऑप्शन मिल जाता है कनेक्ट विथ अदर वो उसमें दोस्तों अगर आपने खिरकी से कोई टिकट कटाया होगा और उसको इस जड़नी से जोड़ना चाहते हैं तो तो यहां पर आपको एक आप्सण मिल जाता है कनेक्टिंघ वाला पर सेलेक्ट करके आपको नेक्स्ट करदना इसके बाद चौब आपको पी एन यार होगा खिरकी वाले टीकट पर एक सात और उसी टीकट के आशपस आपका भी टीकट दे दिया जाएगा तो चली साच ट्रेंग करते हैं तो दोस्तों उस रूट में हमें जितने भी ट्रेन ऊहँगे धिए यहां पी देख सकते हो कि मात्र एक यह है ट्रेन में यहां सबसे ओपर मिल जाता है दोस्तों गुंदिल खोंदments जाल से चलत सोब चलते हैं यहांपर डेंटें नयकोड़ यहांपर के अलावा दोस्तों जो बिएब गणहस्ट में ओपर में देख सकते हो कि जैसे जेनरल लेटेज लोर बार्थ सिनियर सिटीजन का यहां पर यहां पर ऑप्शन लिलता है यहां पर अगर आप सिनियर सिटीजन रेलवे उसी को देता है जिसमें मेल के लिए 60 काईज और फीमेल के लिए 45 प्लस होना ज़रूरी है दिव्यांग जन में चार हमें फर्स्ट क्लास एसे सेगने क्लास एसे ठावर क्लास और स्लिपर तो यहां पर मैं एक एक करके आपको दिखा देता हूं यहां पर तीन चार आप्शन मिल रहे होंगे तो आपको गन्फिज नहीं होना है नीचे आपको एक चीज दिख रहा होगा 31 जुलाई उसके बागल वाले औ digestive में आपको मैं दिखा रहा हो कि यहां पर एक अगस्त उसके बागल वाले में हैं दो आगस्त तो यह सब अलग अलग डेट के अलग अलग छीट दिखा रहे हैं कि कि अगर आपको 31 को चीड नहीं है तो अगले दिन कर सकते हैं फिर मैं देख पक्ते तो 2255 र और ठर्डेसी में भी देख सकते हो अलग अलग तरह का सीट बाकी है एबलेबल है हर दिन के लिए स्लीपर में भी कुछ वैसे ही है तो यहां पर देख सकते हो छोटा सा आई बटन आता है वहां से आप फेर का जो ब्रेक अफ है कि क्या क्या चार्ज लग रहा है वहां से आप कर सकते हो चलिए मैं थोड़ा एसी का दिखा देता हूं यहां पर देख सकते हो रिजर्वेशन चार्च साथ रुपए लग रहा है जबकि स्लीपर में 20 रुप है और जीएश्टी भी 108 रुप है स्लीपर का हम दोस्तों बुक नव करके देखते हैं कैसे करना है तो यहां बुक कर लिया तो यह सब आपको यहां पर चेक कर लेना है दोस्तों इसके लिए वह आपको मिल जाता है एक ट्रेवल इंस्वरेंस सिर्फ उन्चास पैसे पर पॉर्शन के लिए उसमें आपको कुछ अगर एक्सिडेंट होता है या फिर कुछ भी होता है ट्रेंड के साथ जॉर्णी में तो आपको उसके लिए कुछ ना कुछ इंस्वरेंस मिल जाता है यहां पर देख सकते हो सब कुछ करने के बाद यहां पर नीचे हमारे पास चार उप्शन है उसको हम डिटेल में जानेंगे कैसे आपको एड करना है पैसेंजर प्रिफरेंस क्या है एड़ चा करके देखते हैं दोसटो एड पेसे अंजेर पे हमें क्लिक कर लेना ही आप लिए तो वाइर्थ का प्रिफरेंस में टोस्तों के वाठ उप्षन हमारे पास मिलतें हैं लोवर मिडिल पर और साइड़ लवड़ साइड अपड यह लोवर मे Each These ना ते sind सपाइड ओपार सीधार सिंगल सिंगल होते हैं वींडू की तरफ एक वाले उप्शन तो यहांपे मैं एक उप्शन सेरेक्ट कर लेता हूं जैसे कि लोर में यहांपे सेरेक्ट कर लेता हूं और पर हम दैखते हैं कैसे आपको क्या करना है Nationality में आपको ट्रेवलर का नाम लिखना तो यहां पर इंड्या कांट्रे अपना होगा यहांपे दोस्तों जैसे आप एड हो चुकए है पैसेंजर यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं यहां पर राज इसका نम है यहां पर इसका एज और उसका जेंडर और प्रिफरेंस लिख देगा वी दोवर और यहांसे आप दिलीट भी गर सकते हो दोस्तों जैसे मैं आपको एक आड़ करके और डिलीट करके दिखा देता हूँ जैसे यह अपना add passenger कर लेते हैं, एक और फिर उसको हम delete करेंगे, तो जैसे अपना passenger हम simple से add कर लेते हैं, कोई भी ऐसे ही दिखाने के लिए मैंने add कर लिया है, यहाँ पर मैं जो delete वाला option होता है, वहाँ से आप delete कर सकते हैं, दो passenger आपको आप दिख रहे होंगे, यहाँ से आप चाहें, तो और भी passenger add कर सकते हैं, तो यहाँ पर simple यहाँ डिलीट वाले option पर क्लिक करता हूं, डिलीट वाले option पर क्लिक करने के वाद, एक बार confirm कर देना है, यह करके, यह करते हैं, तो यह आपना delete हो जाता है passenger, इसके लावा दोस्तों यहाँ पर preference किया है, add चल किया है, यह मैं आपको समझा देता हूं, यहाँ पर नीचे हमारा mobile number मिल जाता है, जहाँ पर हमारे जितने भी train से और जूरे हुए ticket से हमारा message आते रहता है, तो यहाँ पर इसको आपको important रखना है, कि mobile number आपको डाले देना है, यहाँ तो वो पहले से भी डाला रहता है, वो उसको आप यहाँ पर चेक कर लेना, preferences का दोस्तों नहाए एक option आया हुआ है, IRCT से द्वारा, लेकिन अभी तक यह मुझे खास समझ नहीं आ रहा है, यहाँ पर boarding station, boarding point ले रहा है, जिसे मैंने पढ़ा कहीं कहीं, तो वहाँ पर वता रहा है कि अगर आप change करना चाहें, boarding station, तो आप 24 ग अभी मुझे कुछ खास समझ नहीं आ रहा है, प्रिफिर कर सकते हैं, GST में दोस्तों यह option आ जाता है, इसको हमें छोड़ देना रहता है, सिंपल से book now पे click करके, हमें payment वाले option मिल जाता है, payment detail में दोस्तों एक बाद फिर से हम last सब चेक कर लेंगे, अपना train का number, train का नाम औ और फिर चेक कर लेंगे, सब कुछ चेक करने के बाद दोस्तों हमें simple से जो आपना capture है, उसको डाल देना है, capture डालने के बाद दोस्तों simple से हमें proceed कर देना है payment के लिए, payment के लिए proceed करने के बाद दोस्तों हमारे पास तीन option मिल जाते हैं, तीन option में मिल जाते हैं, e-wallet, e-wallet म में दोस्तों आपको 6 Para और संद मिला एक अपना रेल में आई मितरा मिल जाता है उसके गलवा मोंने उसके लग्सान कंभिने हैं हैं इसके रावा दोस्तों हमारे पास यह पर हमारा आप क्यूंज इसमें आपको मिल जाता है वहाँ फंखकाद डब भीम यूपिय में बस एक सेलेक्ट करते हैं और वन किलिक में यहां पर पेमेंट हो जाए गए भीम यूपिय से तो यहां पर मैं आपको एक ट्राइल दिखा देता हूं जासे कि का टिकट बुक होगा वो दिख जाएगा इसके लावा दोस्तों आपको बता देता हो कि कैसे आपको बुक करना है मिल कैसे आप on the go ट्रेन से बुक कर सकते हैं तो दोस्तों आपका जो ट्रेन बुक होगा आप ट्रेन में जाके यहां पर अपना दासंग का PNR नंबर आपको यहां पर सिंपल से डाल देना है यहां पर आपको उसके अलावा कुछ नहीं डाला है ना नाम डाला है ना मोबाइल नमर डाला है और आपको restaurant select करना है आपका जो भी food है वो से लिक्ट करना है वो सब select करने कवाद दोस्तों हमारे पास simple option मिल जाएगा दो option मिलेंगे आपको pay on delivery और cash on delivery तो दोस्तों यहां पर location कभी आपको डालना नहीं है वो खुद बखुद जो ट्रेंड में बैठ है वो आपको locate कर लेगा और जो भी आपका नेक्स्ट option नेक्स्ट इस जंग्सन आने वाला होगा वहां से आपको select कर लेगा और वहां का option दिखाने लगे आपको फूड यहां पर अवलेबल है आप select कर सकते हैं तो दोस्तों फूड सेलेक्ट करने के पाद यहां पर लास्ट हमारे पास option मिल जाता है दो option मिलते हैं पे online और cash on delivery अगर आपको फर्चिवारा होता है तो आप उसका complain भी कर सकते हो तो cash on delivery का भी option हता है तो अगर आप payment कर लेते हो तो दोस्तों एक आदमी आएगा इंसान आएगा जो आपको फूड डिलेवर करेगा और जैसे ही आपको ट्रेन रुकेगा वहाँ पे आपको 15 से 20 सेकेंड के अंदर वह आपको इंसान ढूनते हो आजाएगा आपको बस सीट नमर पूछेगा वहाँ पे आपको cash on delivery किया हुआ रहेगा तो आपको payment देना रहेगा और अपना फूड ले लना होगा तो दोस्तों इतरह सका है आयार सीटी से का application है लाश भूलना चाहूंगा कि application बहुत ही अच्छा है काम का है और बहुत ही useful है तो वीडियो आप like जरूर करना और कोई भी problem आए तो आप मुझे message कर सकते हो comment कर सकते हो तो दोस्तों आज के लिए बस धन्यवाद और नेक्स्ट वीडियो में हम और देखेंगे कि कैसे कैसे हम ट्राटिकट बुक कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना है कर दोस्तों आप